तो क्या आपको याद है कि कराची के लागे अधिरावाद में मुल्की तारीख की असले की सबसो बड़ी खेट बरामद हुए जिस घर से ये असले की खेट बरामद हुई अब उस घर की क्या सूटे हाले और बिल्लर माफिया ने कैसे उस पर अपने पंजय का रहे हैं ये अजीज़ाबाद के मकान नमबर R-824 की इस तंकी से मुल्की तारीख की सबसे बड़ी असलेह की खेट बरामद हुई ये है वो मुल्की तारीख का भारी तरीन असलहा जो के एक तंकी से बरामद किया गया इसमें एंटी एरक्राफ गन छोटे बड़े हत्यार बम गोलिया औ और दुनिया जहां का असलहा मौजूद था पांच अक्तूबर 2016 को असलहा बरामद करने के बाद पुलिस की तरफ से इस घर को मुकमल सील कर दिया गया लेकिन अब इस घर पर भी नजर पड़ गई है शेहर में तेदी से फैलते हुए बिल्डर माफिया की मकामी बिल्डर माफिया ने पुलिस से मुबयरा तोर पर साजबास करके इस घर की सील हटाई और तामीर का काम शुरू कर दिया है हकूमती सरपरस्ती में बिल्डर माफिया इस कदर मजबूत हो गई है के देशतगर्दी की केस प्रॉपरिटी पर भी बुलंदो बाला इमार्तों की तामीर जोर और शोर से जारी है और उसे कोई रोकने वाला नहीं जराय का कहना है के इलाकाई बिल्डर आसिफ उर्फ वी आई पी इस घर पर तामीरात करवा रहा है जिसे सियासी जमात के कारकुनों की हमायत हासिल है